हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले ब्रांड न्यू Yamaha MT-15 के कंप्लीट एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में। जी दोस्तों, MT-15 के कंप्लीट एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में आपको मैं बताने वाला हूं कि भाई अगर आप MT-15 खरीद रहे हैं तो आपको क्या क्या एडवांटेज मिल रहे हैं और अगर आप बाइक को खरीद रहे हैं तो आपको क्या क्या डिसएडवांटेज मिल रहे हैं। ये सा, ये ये सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल्स में बताने वाला हूं। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर दोस्तों चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सके। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस ब्यूटी के प्राइस के बारे में। फिलहाल अभी आपको MT-15 क्या प्राइस देखने को मिल रही है। दोस्तों MT-15 अभी एक्स शोरूम प्राइस आ रही है लगभग one lakh seventy three thousand, एक लाख तिहत्तर हजार रुपए के आसपास की आपको ये बाइक एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। अब दोस्तों आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। ऑन रोड प्राइस आ रही है लगभग टू लाख सिक्सटीन थाउजेंड, दो लाख सोलह हजार रुपए के आसपास की ऑन रोड प्राइस जा रही है। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के एडवांटेज के बारे में। दोस्तों MT-15 में सबसे पहला जो एडवांटेज मिलता है वो मिलता है दोस्तों इस बाइक की पावर एंड परफॉर्मेंस। देखिए दोस्तों आप लोग भी जानते हैं कि MT-15 एक जस्ट 150 सेगमेंट की बाइक है। जी दोस्तों एक 150 सेगमेंट की ये बाइक है, लेकिन दोस्तों एक 150 सेगमेंट की बाइक होने के बावजूद इसकी ये जो परफॉर्मेंस निकल कर आती है ना भाई, अच्छी अच्छी 200 सेगमेंट की बाइक नहीं निकाल पाती। इसका सबसे बड़ा कारण है MT-15 में एक प्लस पॉइंट है भाई, इसमें आता है यामाहा की VVA technology, जिसे हम कहते हैं वेरिएबल वॉल्यूम इक्वेशन। और इस टेक्नोलॉजी की वजह से दोस्तों इस बाइक की जो टॉप एंड परफॉर्मेंस है इसमें चार चांद लग जाते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा कारण है दोस्तों इस बाइक की परफॉर्मेंस का। तो ये सबसे पहला एडवांटेज आपको इस बाइक में देखने को मिलता है, वो मिलता है दोस्तों इस बाइक की पावर एंड परफॉर्मेंस। दोस्तों इस बाइक का जो नेक्स्ट एडवांटेज मिल रहा है वो मिल रहा है इस बाइक का इंजन। देखिए आपको पता है दोस्तों हम कोई भी बाइक ले रहे हैं तो भाई सबसे इंपॉर्टेंट उस बाइक का जो इंजन होता है वो उसके लिए सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है। अब जाहिर सी बात है इंजन की क्वालिटी अच्छी है तो पूरी बाइक बेहतर है। आपको पता है दोस्तों यामाहा की MT-15 में आपको पता है कि भाई जापानीज ब्रांड है, आपको पता है यामाहा एक जापानी ब्रांड है और जापानीज ब्रांड का इंजन आपको इसमें मिलता है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों इंजन की जो क्वालिटी आपको इसमें कोई भी डाउट नहीं आएगा। इंजन की जो क्वालिटी आपको MT-15 की बहुत ज़्यादा सुपर्ब देखने को मिलती है दोस्तों। कंपनी ने बहुत अच्छी जो है इस बाइक में इंजन यूज़ किया है, इंजन की क्वालिटी बहुत सुपर्ब है, काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग इंजन जो है कंपनी ने यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये भी एक बहुत बड़ा जो एडवांटेज है दोस्तों आपको बाइक में मिलेगा इस बाइक की इंजन क्वालिटी। इसका जो नेक्स्ट एडवांटेज है दोस्तों इस बाइक का लुक एंड डिजाइन। अगर अभी आप देखें तो MT-15 का इंडियन मार्केट में जो सेलिंग है वो बहुत ज़्यादा है। इसका सबसे बड़ा कारण है दोस्तों इस बाइक का लुक एंड डिजाइन। आजकल भाई जितने भी मतलब यंग जनरेशन के बॉयज है, जाहिर सी बात है भाई वो पहले स्पोर्ट्स बाइक का लुक देखते हैं, लुक के बाद दोस्तों वो लोग उस चीज़ को खरीदते हैं कि भाई वो दिखने में कैसी है। और जाहिर सी बात है दोस्तों मैं आपको डेफिनेटली बोल सकता हूँ कि MT one fifty, one fifty segment की सबसे ब्यूटीफुल बाइक है इंडियन मार्केट में। तो ये भी एक बहुत बड़ा जो एडवांटेज दोस्तों आपको बाइक का मिलेगा वो इस बाइक का डिजाइन। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में तो वो मिलेगा दोस्तों इस बाइक का फीचर एंड स्पीडोमीटर। दोस्तों इस बाइक में आपको फीचर एंड जो स्पीडोमीटर देखने को मिलता है वो भी बहुत अच्छा देखने को मिलेगा।
दोस्तों इसमें आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलता है, जिसमें आपको सारे फीचर मिलेंगे like speedometer, tachometer, trip meter, odometer, clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, distance to empty indicator, ये सारे फीचर आपको बाइक में मिलेंगे। प्लस जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी कि अगर आप फीचर वाइज देखें तो भी ये बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी निकल कर आती है, ये भी एक बहुत अच्छा एडवांटेज आपको बाइक का मिल रहा है। बात करें दोस्तों इसके नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में तो है दोस्तों इस बाइक का कंफर्ट। अब जाहिर सी बात है दोस्तों, अगर हम एक नेकेड सेगमेंट की बाइक ले रहे हैं तो नेकेड सेगमेंट की बाइक में कोई चीज़ हो या मत हो, बट कंफर्ट इज कंपलसरी, क्योंकि भाई कंफर्ट सोच के हम नेकेड बाइक लेते हैं, वरना अगर हमें कंफर्ट नहीं चाहिए होगा तो जाहिर सी बात है कि भाई हम फेरिंग स्पोर्ट ले लेंगे। सो आपको बता दोस्तों ये बाइक जो है ना बहुत अच्छी खासी कंफर्टेबल बाइक है। मैं आपको बता दूं ये इतनी ज़्यादा कंफर्टेबल बाइक है कि मैं आपको बोल सकता हूँ गारंटी के साथ में कि आप इस बाइक को कंटिन्यू, मैं आपको बता रहा हूँ कंटिन्यू अगर आप इसे 200 से 300 किलोमीटर भी चलाएंगे तो I don't think आपके बैक में कोई पेन एंड शोल्डर में कोई पेन आपको महसूस होने वाला है। तो ये भी आपको बाइक में काफ़ी अच्छा एडवांटेज मिलेगा। दोस्तों बात करें इसके नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में तो वह दोस्तों इस बाइक का माइलेज। अब आपको पता है दोस्तों आजकल आपको पता है कि इंडियन मार्केट में पेट्रोल का जो प्राइस है भाई वो कहाँ तक पहुंच चुका है। जिस हिसाब से पेट्रोल का प्राइस है भाई उस हिसाब से माइलेज हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। दोस्तों आपको बता दूं यामाहा की जो MT-15 है इसका जो माइलेज आपको मिलेगा वो बहुत तगड़ा मिलेगा। ये बाइक मिनिमम आपको लगभग बता दूं फोर्टी के आसपास का माइलेज ऑफर कर देती है। तो ये इस बाइक की बहुत अच्छी चीज़ मुझे लगती है और ये भी एक बहुत बड़ा एडवांटेज आपको बाइक में मिल रहा है। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट एडवांटेज है इस बाइक का मेंटेनेंस कॉस्ट। अब जाहिर सी बात है दोस्तों जब भी हम एक स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक ले रहे हैं तो सबसे पहले हमारे घर में ये बोला जाता है कि भैया हाथी लेना आसान है, हाथी को पालना बड़ी बात है। और एक रियलिटी, अगर आपकी इनकम अच्छी नहीं है, अगर आप एक नॉर्मल मिडिल क्लास पर्सन हो तो भाई आपकी इनकम जो है इस बाइक के लिए इनफ होनी चाहिए। अब मेंटेनेंस कॉस्ट लेकिन दोस्तों इस बाइक का काफ़ी कम है, ये अच्छी चीज़ मुझे लगती है। कारण उसका दो है। पहला कारण ये कि दोस्तों 150 सीसी की बाइक है तो जाहिर सी बात है भाई कितना ही मेंटेनेंस लगेगा, ज़्यादा मेंटेनेंस लगता नहीं, ज़्यादा महंगे इसके पार्ट नहीं है। और यामाहा आपको पता है एक मतलब रिलायबल कंपनी है, क्वालिटी अच्छी देती है। इस वजह से दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक का जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी आपको काफ़ी कम देखने को मिलता है। दोस्तों इस बाइक का जो नेक्स्ट एडवांटेज है वो है दोस्तों इस बाइक की लाइट्स। दोस्तों आपको दोस्तों यामाहा की MT-15 में जो कंपनी ने लाइट यूज़ किया है वो लाइट भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। कंपनी ने जो लाइट दिया है दोस्तों उसकी जो क्वालिटी आपको बहुत सुपर देखने को मिलेगी। और मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि लाइट की जो इल्यूमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी है ना वो भी आपको बहुत अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा अच्छा एडवांटेज आपको बाइक में मिलेगा। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एंड लास्ट एडवांटेज के बारे में तो है दोस्तों इस बाइक का फीडबैक। देखिए दोस्तों जब भी हम एक स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक ले रहे हैं तो भैया सबसे पहले इंपॉर्टेंट लगता है हमारे लिए उस चीज़ का रिव्यू, यानी कि लोगों का रिव्यू, लोगों का ओपिनियन। आपको बता दूं MT-15 का अगर आप लोगों का ओपिनियन पूछेंगे तो लोग आपको नहीं 110% बोलेंगे कि भाई जस्ट गो फॉर it, बहुत अच्छी बाइक आपको MT-15 देखने को मिल रही है, इसकी मैं आपको गारंटी देता हूँ।
तो ये भी एक बहुत अच्छा जो एडवांटेज दोस्तों आपको इस बाइक का देखने को मिल जाएगा, जो कि मेरे हिसाब से भाई कंपनी ने बहुत अच्छा एडवांटेज इस बाइक में ऑफर किया हुआ है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों इस बाइक के कुछ डिसएडवांटेज के बारे में। हर बाइक में एडवांटेज होता है, हर बाइक में कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज जरूर होता है। दोस्तों इस बाइक में सबसे पहले डिसएडवांटेज है इस बाइक का पिलियन सीट। आपको बता दूं इस बाइक की जो पिलियन सीट है दोस्तों वो काफ़ी कम है। मतलब पिलियन सीट में जब आप पीछे का बंदा बैठा लेंगे, फैमिली पर्सन के लिए तो बिल्कुल नहीं है, मम्मी मम्मी को बैठाने में काफ़ी दिक्कत होती है, मैंने देखा है। हाँ, पिलियन को भी बैठाने में आपको थोड़ी सी जो है इस बाइक में दिक्कत हो सकती है। ये पहला डिसएडवांटेज मिलेगा। दूसरा डिसएडवांटेज दोस्तों इस बाइक की फाइबर क्वालिटी। मुझे लगता है कि mt 15 की जो फाइबर क्वालिटी है ना वो not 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 enough good, मतलब उतनी खास फाइबर क्वालिटी नहीं जितनी हमें इससे उम्मीद लगाए। तो फाइबर क्वालिटी में कंपनी को थोड़ा सा काम करना चाहिए। हालांकि लाइट वेट है, लाइट वेट होने की वजह से फाइबर क्वालिटी कंपनी नहीं दे पा रही, बट ये है फिर भी थोड़ा सा फाइबर क्वालिटी में ध्यान देना चाहिए। एंड लास्ट डिसएडवांटेज दोस्तों इस बाइक की ब्रेकिंग। मुझे ऐसा लगता है दोस्तों इस बाइक की जो ब्रेकिंग है उसमें भी कंपनी को ना थोड़ा सा काम करना चाहिए। मुझे लगता है कंपनी अगर इसकी ब्रेकिंग में काम करेगी ना तो उसकी जो ब्रेकिंग है वो थोड़ी सी बेहतर हो सकती है। और ब्रेकिंग जो मुझे ना उतनी खास नहीं लगती जितनी खास इस बाइक की होना चाहिए। बाकी ये भी एक मुझे जो डिसएडवांटेज दोस्तों इस बाइक में आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी सारी चीज़ आपको बाइक में भाई एडवांटेज देखने को मिल रहा है और कोई डिसएडवांटेज इस बाइक में नहीं आता। बाकी जो डिसएडवांटेज था, एडवांटेज था, वो मैंने आपको क्लियरली बता दिया। उसके बाद दोस्तों अगर आप लोग के हिसाब से आपको लगता है कि समीर भाई ये डिसएडवांटेज है आपने भूल गए, या फिर ये एडवांटेज है आप भूल गए, तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट टाइम अगर मैं इस चीज़ पे वीडियो बनाऊंगा उस चीज़ को मैं ज़रूर ध्यान देने वाला हूँ। सो, उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपकी छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।